ये फल बच्चों आपने खाए होंगे, संतरा आपने ज़रूर खाया होगा, बेर भी खाया होगा और ये मटर की सब्ज़ी आपने ज़रूर खाई होगी। लेकिन आपने क्या कभी ये सोचा है कि बेर का जो ये फल है इस पे एक ही बीज होता है और इस संतरे में बहुत सारे बीज होते हैं और इस मटर की फलियों में तो बहुत सारे दाने होते हैं। तो आइए आज हम इसी बारे में बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि आखिर इस बेर में बीज कितने हैं। आपको तो पता ही है इसमें एक बीज होता है, लेकिन फिर भी हम देखते हैं। ये देखिए, इसको हम काटेंगे और इसको काटने के बाद आराम से काटेंगे इसको। ये देखिए, अरे हाँ, इसमें तो एक ही बीज निकला, बिल्कुल। ये देखिए, और अब हम इसी तरह देखते हैं कि संतरे को छीलेंगे और संतरे में कितने बीज हैं ये देखते हैं। ये देखिए, संतरे को छीला और संतरे को छीलने के बाद ये संतरे को छीलते हुए और उसके बाद हमने इसमें से ये देखिए, ये देखिए बच्चों, बिल्कुल इसमें भी एक से ज्यादा बीज हैं। आपको बिल्कुल ये दिख रहे होंगे बीज। ये देखिए, यानी कि संतरे की जो ये संतरे के टुकड़े हैं इसमें एक से ज्यादा बीज हैं। अब आइए देखते हैं, ये इसकी सब्जी तो आपने जरूर खाई होगी। मटर की फलियों को हम छील के देखते हैं, आराम से छीलेंगे इसको। ये देखिए, अरे इसमें तो कई दाने हैं। ये देखिए, इसमें तो आठ दस दाने हैं। तो इस तरह से एक बात तो बच्चों ये बिल्कुल साबित हो गई कि हर एक फल में बीजों की संख्या अलग-अलग होती है। यानी कि अगर संतरे का फल है तो उसमें बीजों की संख्या ज्यादा होती है। ऐसे अगर बेर का फल है तो उसमें बीज की संख्या केवल एक होती है। और आम तो आप सभी ने खाया होगा, आम में भी, आम के फल में बीजों की संख्या सिर्फ एक होती है। और इस तरह से फल और सब्जियों का हम जब प्रयोग घर में करते हैं तो हमने, हम प्रयोग करने के बाद ही कभी सोचते नहीं हैं कि आखिर बीजों की संख्या में ये परिवर्तन कैसे होता है। तो इसी बारे में हम ये जानेंगे। ये देखिए, इन चनों के बीजों का ये कुछ हमारे पास अंकुरित चने हैं, जिनमें से ये देखिए अंकुर निकला हुआ है। अगर इन बीजों को ज़मीन में बो दिया जाएगा तो इनमें से एक छोटा सा नन्हा पौधा कुछ ही दिनों में निकल आएगा। और बच्चों, अगर आप देखें, आपने ध्यान दिया होगा तो आपके घर के आसपास बरसात के समय में बहुत सारे नन्हे नन्हे पौधे अपने आप उगाते हैं, लेकिन गर्मियों में आपको ऐसा नहीं दिखाई पड़ता होगा। इसका कारण यह है कि पशु पक्षी हवा और पानी के द्वारा जो बीज इधर-उधर फैला दिए जाते हैं, वो बीज हवा, पानी और रोशनी जब उनको मिलती है पर्याप्त मात्रा में, तो उनमें से नन्हे नन्हे पौधे अपने आप निकल आते हैं। इसी तरीके से आपने देखा होगा कि आप जब घर में गर्मियों के मौसम में आप आम खाते हैं और आम खाने के बाद जब उनकी गुठलियाँ एक जगह डाल देते हैं तो उनमें से नन्हे नन्हे पौधे निकल आते हैं। और फिर आप क्या करते हैं, अक्सर आप उनकी गुठलियों को छील करके और उसमें से कुछ एक सीटी की आवाज से भी निकालते हैं। ऐसा खेल आप जरूर करते होंगे, मुझे पूरी उम्मीद है। उसके बाद ये देखते हैं कि अगर, अगर आप थोड़ा सा ध्यान दें बच्चों, तो ये सोचिए कि जब हम खेतों में बीज डालते हैं तो क्या उनमें से सारे बीज, उनमें क्या, क्या सारे बीजों में से पौधे निकलते हैं? नहीं, कुछ बीज उनमें से नष्ट भी हो जाते हैं। और अगर हम इस बात पे ध्यान दें कि बीजों को नष्ट करने वाले कौन हैं, आखिर किसके द्वारा ये बीज नष्ट हो जाते हैं, तो सबसे पहले हमारे दिमाग में एक बात आती है और ऐसा एक प्राणी है जो कि हमारे आसपास रहता है, वो है चूहा। चूहा जो है वो सबसे पहले बीजों को नष्ट करने में बहुत भूमिका निभाता है। इसके अलावा घुन और दूसरे कीड़े मकोड़े भी बीजों को नष्ट कर देते हैं। अब आप ये सोच रहे होंगे कि आखिर जब खराब बीज और अच्छे बीज सभी एक ही तरह दिखाई देते हैं तो हम ये कैसे पहचानेंगे कि अच्छे बीज और खराब बीज कौन-कौन से हैं और आखिर कौन से बीजों से अंकुरण होगा। इसके लिए भी मेरे पास एक बहुत ही आसान सा और बहुत सरल प्रयोग आपके लिए है। इसको हम घर पे आसानी से करके देख सकते हैं। तो आइए इस मजेदार प्रयोग को हम करें। सबसे पहले हम एक गिलास में आधा गिलास पानी लेते हैं। ये देखिए चने डाल देंगे, आराम से, आराम से इसमें चने डालेंगे। ये देखिए, और उसके बाद आप इसमें से एक मजेदार बात पाएँगे जो आपने कभी ध्यान नहीं दी होगी। ये देखिए बच्चों, आपको दिखाई दे रहा होगा कि इसमें से कुछ चने के ये दाने नीचे बैठ गए हैं पानी की तली में और कुछ दाने ऊपर सतह पर ये तैर रहे हैं, ये आपको दिख रहा है। अब ये प्रयोग हमारा आगे बढ़ेगा। हम ये छोटी-छोटी सी दो कटोरी लेते हैं और इस कटोरी में हमने क्या किया है, हमने रुई डाल दी है नीचे और रुई की एक हमने तली बना दी है और इसमें हमने पानी डाल दिया है। अब हम चम्मच की सहायता से पहले जो चने के दाने ऊपर तैर रहे हैं, पहले हम उनको अलग करेंगे और उनको ये इस पहली कटोरी में डाल देंगे। ये देखिए आराम से। और उसके बाद पानी की तली में जो चने के दाने बैठ गए हैं हम उनको निकालेंगे और उसको इस दूसरी कटोरी में डाल देंगे। और उसके बाद हम इस दोनों, इन दोनों कटोरियों को हम दो दिनों के लिए रख देंगे। और इसको रखने के बाद जब हम दो दिन के बाद इनका निरीक्षण करते हैं तो हमको कुछ ऐसा दिखाई पड़ता है। कटोरी नंबर एक जो है, इसका स्वरूप बिल्कुल नहीं बदलता, यानी कि इसमें जैसे दाने पड़े हुए हैं वो वैसे ही दिखाई पड़ते हैं। जबकि दूसरी कटोरी में जो ये चने के दाने हैं, इनका आकार ये देखिए, जो इस कटोरी में आपको दिखाई पड़ रहे हैं, इनमें से इस तरह के अंकुर दो ही दिन में निकल आते हैं। तो इससे एक बात बच्चों बिल्कुल साफ हो जाती है कि जिस कटोरी में अंकुर निकले हुए थे वही बीज आगे नन्हे पौधे को जन्म देंगे। और यानी कि गिलास में जो चने के दाने ऊपर तैर रहे थे उनमें से अंकुरण नहीं होगा और उनमें से पौधे नहीं निकलेंगे। तो इस तरह से ये बात हम आसानी से इस बात का पता लगा सकते हैं कि कौन से बीज अच्छे हैं और कौन से बीज खराब हैं। अब आइए एक छोटा सा प्रयोग और हम करेंगे। हम जब हमने ये जान ही लिया है कि अच्छे और खराब बीज उनकी पहचान जब हम करना सीख जाएँगे तो उसके बाद हम ये देखेंगे कि किस तरह से एक बीज, एक नन्हा सा बीज एक बड़े से पौधे का रूप ले लेता है। ये देखिए, हमारे पास ये कुछ बीज हैं। ये देखिए, ये एक ऐसा बीज है जो कि इसमें से अंकुरण अभी नहीं हुआ है और उसके बाद ये दूसरा बीज है जिसमें से छोटा सा अंकुर निकला हुआ है, आपको दिखाई दे रहा होगा। और ये एक तीसरा, इसकी तीसरी अवस्था है बीज की, जिसमें से आप अगर देखें ध्यान से, ये देखिए, तो इसमें से ऊपर ये हरा हरा सा जो हिस्सा आपको दिखाई पड़ रहा है, ये देखिए, ये जो हरा सा हिस्सा दिखाई पड़ रहा है, इसको हम कहते हैं ये मूलांकुर है और ये प्रांकुर है। ये देखिए, ये नीचे, ये जो हिस्सा है नीचे जा रहा है, इस हिस्से से पौधे का रूप लिया जाएगा और ये हिस्सा जो है वो जड़ को जन्म देगा। इसको रख दें और इस तरह से अगर आप देखें तो एक चौथी अवस्था आ जाएगी और वो चौथी अवस्था होगी पौधे की। ये देखिए, इस तरह हम चाहें तो हम चने का या सेम का कोई भी बीज हम ले सकते हैं और ये पौधा जो आपको दिखाई पड़ रहा है, इसकी अगर हम जीवन चक्र को देखें इसके, तो इस एक बीज से दो दिन के बाद अंकुर निकलता है और इसके तीन चार दिन के अंतराल पे इसमें से मूलांकुर और प्रांकुर निकलेगा। और मूलांकुर और प्रांकुर निकलने के तीन से चार दिन के बाद इसमें से नन्हा सा पौधा निकलेगा और फिर दस से पंद्रह दिन में ये इस तरह का पौधा तैयार हो जाएगा। बिल्कुल ये बहुत ही आसान सा प्रयोग है बच्चों, जो कि आप अपने घर पे भी कर सकते हैं। अब अगर हम इस बीज की संरचना के बारे में थोड़ा सा और जान लें, जब आज बीजों की कहानी ही चल रही है और इनके बारे में हम बात कर रहे हैं, ये देखिए, हम एक अंकुरित बीज लेते हैं और इस अंकुरित बीज को अगर हम हल्का सा इसमें बहुत ही सावधानी से एक चीरा लगाते हैं और चीरा लगा करके इसमें से इसका जो छिलका है, इस छिलके को आप जानते हैं बच्चों क्या कहते हैं? इस छिलके को कहते हैं बीज चोल, यानी कि ऐसा आवरण जो कि बीज को ढक के रखता है। इसको हम निकाल देते हैं और इसको निकालने के बाद देखिए किस तरह का हमें इस बीज का आकार दिखाई पड़ता है। बहुत ही सावधानी से इसको निकालेंगे। ये देखिए, ये कुछ पीला सा हमको ये भाग दिखाई पड़ रहा है बीज का। ये देखिए, ये पीला सा हिस्सा बीज का दिखाई पड़ रहा है। और अगर इसको हम हल्का सा, ये जो नीचे के दो हिस्से बट गए, इनको हम बीज पत्र कहते हैं। ये देखिए, ये दोनों हिस्से जो अलग-अलग दिखाई पड़ रहे हैं, ये बीज पत्र हैं और ऊपर का जो ये हिस्सा है ये मूलांकुर है। इसमें से अगर आप थोड़ा सा ध्यान दीजिए तो ये अंदर की ओर यहां पर ये भ्रूण कहलाता है, ये हिस्सा नीचे भ्रूण कहलाता है और ये भ्रूण ही आगे चल करके एक नन्हे पौधे का रूप लेता है। और आप सोच रहे होंगे कि आखिर इस भ्रूण का विकास कैसे होता है, तो ये भ्रूण इन दोनों बीज पत्रों की सहायता से भोजन बनाते हैं, यानी अपना खाना खुद बनाते हैं और उससे ये विकास करते हैं।
तो इस तरह से एक पूरे बीज का जो स्वरूप है उसकी संरचना ये आपने देखी। और अगर हम थोड़ा सा देखें तो ये देखिए, चित्रों के द्वारा बिल्कुल ये बात स्पष्ट हो रही है। ये देखिए, सबसे पहले एक बीज को जब ज़मीन में डाला गया तो उसमें से एक संरचना निकली जिसका एक संरचना निकली जिसे हम मूलांकुर कहते हैं, और उसके ऊपर एक छोटी सी संरचना और है जिसे प्रांकुर कहते हैं। आप देखिए, तीन से चार ही दिन के बाद ये एक ऐसी अवस्था आएगी जब मूलांकुर थोड़ा और बड़ा होगा और ये ज़मीन की ओर भागेगा। और बच्चों, सबसे बड़ी हैरत की बात क्या होती है कि ये दोनों, इन दोनों रचनाओं का आकार एक होता है, लेकिन मूलांकुर हमेशा ज़मीन के नीचे की ओर भागता है और प्रांकुर हमेशा प्रकाश की खोज में ऊपर की ओर भागता है। और यही कारण है कि तीन से चार दिन के बाद आपको ज़मीन में से कुछ हल्के हल्के छोटे छोटे हरे हरे से ये संरचना ये दिखाई देने लगती है, जिसका आधा भाग ये आधी पत्ती नीचे है और आधी ऊपर है। फिर देखिए, चार से पाँच दिन का अगर हम और इसको अंतराल दे दें, गैप दे दें, तो इस तरह से ये मूलांकुर थोड़ा और बड़ा हो जाता है और ये प्रांकुर अब और बड़ा होकर के ज़मीन से ऊपर आ गया और ये पूरी तरह विकसित होकर के एक नन्हे से पौधे के रूप में बदल जाता है। तो इस तरह से एक बीज का विकास और एक बीज की यात्रा कैसे होती है, ये बहुत ही मजेदार कहानी है। क्या आपको ये कहानी पसंद आई बच्चों? मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको ये कहानी बहुत ही अच्छी लगी होगी और ये जो प्रयोग आपने आज देखे हैं, इनको आराम से आप घर पे बहुत ही सावधानी से कर सकते हैं, जिसके द्वारा आपको बीज के बारे में और जानकारी मिल जाएगी।